दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि सर्दियों में हम सदाबहार के पौधे से ज़्यादा फूल कैसे पाएँ। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे green pari gardening चैनल पर। दोस्तों, आप जो सामने सदाबहार का पौधा देख रहे हैं उस पर ढेरों फूल आई हुई हैं और काफ़ी सारे बड्स भी आए हुए हैं। यदि आप भी चाहते हैं इसी तरह अपने सदाबहार के पौधे पर ढेर सारे फूल पाना तो आप हमारी वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए ताकि आपको हमारी वीडियो का लाभ मिल सके। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसकी केयर के बारे में कि हमें सदाबहार के पौधे की केयर कैसे करनी चाहिए। दोस्तों, हमें सदाबहार के पौधे में पानी बहुत ही कम देना है। ये देखिए, मैंने अपने जो पॉट है उसमें पानी बहुत ही कम दिया है, क्योंकि ज़्यादा पानी देने से इस पौधे की जो पत्तियां हैं वो जड़ जाती हैं। जितना हो सके अपने पौधे को धूप में रखें। चलिए दोस्तों, पहले मैं इस पौधे की गुड़ाई कर लेता हूँ। ये देखिए, मैंने गुड़ाई करने के लिए एक चाकू ले रखा है, जिससे मैं अपने पौधे के चारों तरफ गुड़ाई करूँगा। गुड़ाई हमें नॉर्मल तरीके से करनी है और एक से दो इंच ही करनी है, क्योंकि ज़्यादा गहरी गुड़ाई करने से हमारे पौधे की जितनी भी रूट्स हैं वे सभी कट सकती हैं और हमारा पौधा सूख कर मर सकता है। तो, तो दोस्तों, हमें अपने पौधे में बहुत ही कम तरीके से गुड़ाई करनी है। तो चलिए अब इसमें हम कुछ फर्टिलाइज़र डालेंगे जिन्हें मैं आपको बताने वाला हूँ। ये देखिए, अब आप जो ये देख रहे हैं, मैंने ये एक चम्मच मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र लिया हुआ है, जिसे मैं पौधे के चारों तरफ डालूंगा। तो चलिए पहले मैं इसे अपने पौधे के चारों तरफ डाल लेता हूँ। पौधे की हमें चारों तरफ ही डालना है और अच्छी तरीके से डालना है। ये देखिए, मैंने इसे पौधे के चारों तरफ डाल लिया। अब मैं इसे हल्के हाथ से मिक्स कर देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। अब आपको मैं ये दूसरी चीज़ बताने वाला हूँ, वो मैंने अपने हाथ में वर्मी कंपोस्ट लिया हुआ है, जिसे मैं अब अपने पौधे के चारों तरफ डालूंगा। तो चलिए पहले मैं इसे अपने सदाबहार के पौधे के चारों तरफ डाल लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे अपने पौधे के चारों तरफ डाल लिया है। इसी तरह आपको भी इस वर्मी कंपोस्ट को अपने पौधे के चारों तरफ डाल लेना है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इस सदाबहार के पौधे के चारों तरफ पानी डाल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसमें पानी डाल दिया है। अब हमारा जो सदाबहार का पौधा है वो कुछ ही दिनों में फूलों से ढक जाएगा। दोस्तों, आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। दोस्तों, हम नए चैनल नया बनाए, यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.